है लो फ्रेंड्ड्स स्वागत आपका लोग्यान चनल पर पुलिस एक्ट की शिविंध क्लास में आपका स्वागत है आज पुलिस एक्ट की ये सेविंध क्लास और फिर इसके बाद एर्थ क्लास और स्ट कमपलीट इसके बाद के से स्वारवे सप्सक्राइबomme प्राफदान करता है सड़कों पर अपरादों के लिए दंड मतलब सड़कों पर जो अपराद होते हैं उन तो कैसा अपराद करता है जिससे निवासी यातरी या आगंतक निवासी मतलब जो उसेहर में रहने वाले है यात्री मतलब जो वहां से यत्रा कर रहे हैं और आगंतक मतलब जो बाहर से visitors प्रेइंट है थीक है तो resident है visitors है और passengers है इनको कोई बाधा होती है असुविदा होती है सड़क पर यात्रा करने में चलने में छोब होता है जोखिम रिस्क होता है संकट डेंजर होता है या नुकसान होता है तो ऐसी इस्तिती में magistrate के समझ दो सित्धि पर आठ दिन के कठोर सस्रम सहित या रहित काराबास से या 50 उर्पय से अनधिक दंडित किया जाएगा तो अगर सड़क पर कोई अपराद किया जाता है जिससे क्या होता है बाधा होती है चोब होता है जोखिम होता है शंकट होता है नुकसान होता है ठी हम लोग आगे देखेंगे आठ तरीके के अपराद हैं वो किये जाते हैं ठीक है तो अब इस सेक्शन में आपके एक तरीके से पूरा ओबर्व्यू दे दिया अब एक तरब से पर रादों के लिए दंडगा प्रावधान पुलिस अदनियम की किस दारा में है तो दारा 34 में है ठीक है कि दारा 34 को विस्तार सहर के सीमां में कौन दे सकता है जिला मस्टिड पुलिस अदीच्चक राज्य सरकार या इन में से कोई नहीं तो आप का अंसर क्या होगा इस क्या विस्तारित क्या गया कि अगर कोई भी सडक मार गया खुला चित्र आम रास्ता पर अपराद करता है यह अपराद भी धारा दारा 34 में कितने दंड का प्रापधान है तो दारा 34 में आठ दिन का सस्रम या स्रम रहित कारावास हो सकता है कितने दिन का यह याद रखिएगा आठ दिन ठीक है थी इसके अलाबा दंड कितना हो सकता है अर्त दंड तो अर्त दंड़ 50 रुपए से अनधिक 50 रुपए तक का अर्त धंड भी लगाया जा सकता है कोन लगाएगा मजिस्टेड लगाएगा यह सब जो point होते हैं सेक्षन में यहीं सिप्री के question मनते हैं ठीक है इसके अलाबा क्या होगा कि जो अपराद करने वाला वेक्ति है अगर पुलिस अधकारी की उपस्तिती में अपराद करता है तो पुलिस अधकारी उसे बिना वारंट के अपने custody में ले सकता है यह भी सेक्ष जाता है लेता है देख लेते कौन कौन सा अपराद के जाता है दौर बद्या बेताहससा सवारी की जाती है कोई इस तरीके से रहा है जिस से जो बेतासा मतलब जो आड़े तिर्चे तरीके से या इस तरीके से कर रहा है जिस तरीके से नहीं करनी चाहिए या कोई जीव जनतों के साथ निर्दहिता कर रहा है जीव जनतों को मार रहा है या त्रियों को बादा पहुंचा रहा है कोई सड़क पाई ऐसा काम कर रहा है जि एक तरीके से मत्त मतलब आप समझी रही है टॉक्सीक मतलब शरां प्यायर किया हुआ है वलवातमक जो Julia कि अगर साधाड़ वासा में करते है अवीधर्शन कर रहा है मतलब है अगा अपने शरीर अगर उपेच्छा करता है ना दारा चौहतेस में यह आठ तरीके के अपराइद बढ़ने थे अगर इन में से कोई भी कारे करता है जिससे निकलने वाले । निवासियों को यात्रीयों को या आगंतुक तो बाराबास गया उसे होटा इस rep Ergebnis पहुंसता तो समझ कोई भी नहीं होता क्यों कि ना तो आठ दिन का और वावस तरीके के अपने से दिश्ट से देख लिए चाहिए यह आठ तरीके के अपराद की लिस्ट आपको याद होनी चाहिए पूछा कोश्चन इस तरीके से जाएगा कि धारा चौट इसमें निम्न मैंसे कौन इसमें से और तुक्त आपको ये अच्छे से याद होनी चाहिए इसके अलावा दंड से याद होना चाहिए मजिश्टेट को रफार है गरफ्तारी कैसे हो सकती है और पुलिस अपरस्थिति में कोई कारेक किया जाता है और यह जो दारा 24 से जहां पर इस अधनियम को विस्तारित किया है सड़क पर मार्क पर खुले चेतर पर और आम रास्तों पर तो दारा वाला समन नहीं जो कोड का अधेस होता है बुलाने के लिए यह समन मतलब समाप्त करने वाला समन है जो आपने सिर पढ़ते समय भी देखा होगा कि वह समन होता है जिसमें अपराद को खतम किया ठीक है नो कौन कौन से अपरादों का समन होगा धारा 34 का के द्वारा 24 में भी आप तुरंत पढ़के आए हैं आगे 24 में पिछले लेक्षेम में आपको पढ़ाई थी 34 मैं दंडनी अपरादों का समन होगा तो मतलब के समन के लिए सच्चम प्राधिकार पुलिस जिला के जिला अदिच्चक के पास है किसके पास है जो आप सामाने पुलिस जिला है उसका जो जिला अदिच्चक है एस पी है उसको सच्चम प्राधिकार है तो दारा 34 काम है अप राधों के समन के समन में प्राधिकार के सदकारी पूलिस को दिया गया है अभी उजन के पूर्व या प्रारंब होने से पूर्व या मामला चलने के दोरान भी समन किया जा सकेगा अब रादों के समन के लिए समन के लिए एस पी द्वारा निर्दारित समन सुल्क देना होगा मतलब एस पी जब अपनी महौर लगाएंगे अपरादों के समन के उपर अगर माली बार्ता होती है बारता में समन किया जाता है और समन जो प्रोसेस है उसके प्रणामस रूप समन सुल्क भी लगा सकते हैं तो आपसे कोश्चों यह पूछा जा सकता है कि समन सुल्क जो होगा वो कितना जादा हो सकता है तो समन सुल्क की अधिकतम सीमा क्या हो सकती है अपराद के लिए नर्दारत अधिकतम जुर्माने से अधिक नहीं होगी जैसे दारा चौन से पूर्म समन गया जाता है तो आप्योजन दैर नहीं होगा और अप्रादों का समन अधिकति और अगर अब योजन के पस्चाथ मुच्ट मानब congregать ठीक है। तो इस तरीके से अपरादों का समन होगा 예店 की किस दारा। 24 कांब है उत्तर प्रदेस में इया परादों के समन की दारा 34 का कऴ से प्रवावि है तो 1950156 को परवावि दी गई है उसको पावर है कि वो अपरादों का समन कर पाए अपरादों का समन अपरादों के किस इस्तर पर होगा तो अगर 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 अभियोजन से पूर्व समन किया जाता है तो अभियोजन दायर किया जाएगा अभियोजन दायर करके समाप्त करा दिया जाएगा इनमें से कोई नहीं इस तरीके से आपसे पूर्व सकते हैं तो आप बता देंगे कि अगर अभियोजन से पूर्व किया गया है तो आपका अभ अगर अभ्योजन के पश्चात किया गया है तो दोस्मुक्ति मानी जाएगी तो यह भी question पूछ सकते हैं कि अगर अभ्योजन के पश्चात दारा 34 का में अपरादों का समन होता है तो उसे माना जाएगा option A दोस्मुक्ति option 2 option 3 मामला समाप्त हो गया और option 4 उनमे से कोई नितू साप साप सब्सब्स लिखा है कि दोस्मुक्ति माना जाएगा तो से बेसे पूर वह है तो अग्यूजरिंग लिंक culture जयागा और region के बाद है तो समन लिए स्मय मान लिया झाएगा ठीक है अपरात के समन के लिए एसपी द्वारा नीडारित समन सुल्क देना जो समन्सुल्क होता है वो देना होगा एस पी द्वारा जो निर्धारित होगा ठीक है समन्सुल्क अधिकतम सीमय अपराद के लिए निर्धारित अधिक नहीं होगी कितना अधिकतम जुर्माना हो सकता है जो अपराद के लिए निर्धारित है वो जुर्माना जो अधिकतम न दारा 34 का लगबख पूरी आपकी कवर हो गई कोई पॉइंट छूटा नहीं है इसको बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिए अब धारा 35 में आते हैं मजिस्टेट की अधिकारता के बारे में प्रापदान करता है कि पुलिस अधकारी के बुरुद्ध आरोग होने पर अगर कॉंस्टेवल से उपर की रेंग का कोई पुलिस अधकारी है और उसके बुरुद्ध कोई आरोग लगता है कि उसने अपनी सकतियों का जो दुरुपयोग है वो किया है या उसने अपनी सकतियों का अनधि मतलब अपनी सीमा से अधिक प्रयोग किया है तो धारा पैटि में मजिस्टेट की जो अधिकारता है वो पुलिस अधिकारी के बुरुद्ध अगर आरोप लगा है कॉंस्टेबल से उपर के रैंक का कोई अधिकारी है तो उसकी जांच जो होगी की इन्वेस्टिकेशन वहोगा वही विक्ति कर सकता है जिसके पास मजिस्टेट की पावर्स हैं यह धारा 35 में बताया गया है मतलब अगर किसी कॉंस्टेबल से उपर के रैंक पर कोई भी अधिकारी है उसके उपर कोई भी आरोप लगता है तो उसकी जांच करने की अधिकार प्राबदान करती हैं इसे के वर यह वह सकता है कि अगर किसी कॉंस्टेबल से ऊपर के रहं की आरोप लगा है तो आंसर होगा मजिस्टेट की सब्सक्राइब करने वाले वह तो मजिस्टेट उसकी जांच कर सकेगा यह आप से यह नहीं पूछेंगे पैंसी इस्पेक्टर पर आरोप लगा है अनीमित्ताओं का तो उसकी जाज कौन करेगा प्रापदान और कौन कर सकेगा मजिस्टेट जाज कर सकेगा चिंपल सी दारा है उसको याद कर लिजेगा तारा है default ., 7 डवल ड्योपाड़ी के सम्मन्द में है तारा चटिस का पर आपदान करती है कि अगर कोई ऐसा अपराद है जो पुलिस अदनीयम में भी दंड़नी है जैसे कि दारा ऊपर कि जो दारा है दारा चौटिस में दंड दिया गया और यह जो जो दारा 34 में भी दंडनी है और किसी अन्य दारा में भी दंडनी है तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि अगर कोई वेक्ति ऐसा कारे करता जो पुलिस अधनियम के अधीन दंडनी है और वही कारे जो है वो किसी अन्य अधनियम में भी दंडनी है तो दोनों में ही दंडित किया जाएगा लेकिन एक रोग जरूर लगाता है वो दारा चतिस का परंतुक है ना परंतुक क्या कहता है कि दौनों में दंडित नहीं किया जाएगा चाहें आप किसी भी एक्ट में दंडित कर लिजे चाहें जैसे मानन लिए कि कोई बेगटिक किसी जानवर का बद करता है जिसका बद करना किसी अंदनियम में मानने यह किसी अधनियम में और यहां परो उसको दंड़नी बना दिया गया तो पुलिस अधनियम में दंड़नीय हो सकता है और ऐसा उस अधनियम में भी दंड़नीय हो सकता है लेकिन दारा इसको किया जाता है और यह किया चिए रहा तरो सिद्डिक रोकने के लिए या दोहरे दंड से बचने का प्राज़नीय का प्रापदान किस डारा में क्या गया है यह बहुत इंपोर्टेंड को सकता है प्राफदान किस है तो दारा 36 में दोर्टине से बचने का प्राफ किया गया है ये आप जान लीजिये ठीक है सास्तिया अगर किसी विन धीपर मजिस्टेट और CRPC की दारा 386 से 389 लागू होगी और दारा 34 के दिन जुर्माने से दंडा विष्ट कोई वेक्ती अगर जुर्माने से विद्करम करता है तो IPC की दारा 65 में किसी बात के होते हुए भी आठ दिन से अनदिक कारावासे कारावासित किया जा सकेगा मतलब दारा 37 जो है वो जुर्माने के संब्दम है कि अगर जुर्माना अदरूपित किया गया तो उस जुर्माने की बसूली किस परकार से होगी और उस जर्माने का अगर कोई पालन नहीं करता है तो उसको क्या दंड दिया जा सकेगा दारा 37 को सामाने सब्दों में समझे तो मूल लूप से ये कहती है कि अगर किसी विक्ति पर जुर्माना लगाया गया है जुर्माने का दंड दिया गया है तो उस पर IPC की दारा 64 से 70 भी लागू होगी और CRPC की दारा 386 से 389 भी लागू होगी जो जुर्माने के समंद में प पराफदान किस धारा में दो हापका आंसर होगा संस में इसके समंध में प्राफदान किया गया गया जह जुर्माने की प्रक्रिया गया तो टारा 74 से 70 और CRPC के पराफदान लाग ढब गोंगे कूश्चन इस तरीके से बन सकता है कि पुलिस अक्ट में लगे हुए लेकिन कहा क्या है कि सब यहागं यह संग 6 फैसल जो है उसके प्राब्दान उसहद तक देता तो उसे मैक्जिमम आठ दिन का कारबास दिया जासक्रिघा तो पैसनट में जो दिए दने का कारावास सकता है फिर IPC यहाँ पर लागू नहीं होगी केवल आठ दिन तक के लिए उसके आगे लागू नहीं होगा तो कोश्चन सिंपल बनेगा कि दारा प्लिस अधनियम में धारा 37 में जो दंड दिया गया है जो जुर्माने की वसूली के समंद में प्राबदान है उसके अनुसार अगर कोई वेक्त जुर्माना नहीं देता तो क कोई लक्षर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए मिसन एक लिखना बिल्कुल मत बूलिएगा मिसन एक यह चीज हमको प्रेरित करती है कि हम आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट लेकर आते रहें तो मिसन एक लिखिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब किजिए और आप कम से कम इतना तो करें सकते हैं कि लाइक का बटन दबाईए आपको इसकी पीडियाएफ हम फ्री ओफ कॉस्ट दे रहें कोई पेड चार्ज नहीं है मैं आपको फिर से बता दू कुछ लोगों के अभी भी मैसेज आते हैं कि सर्भ वीड कर दिया हुआ टेलीग्राम गुरुप का उसको जॉइन कीजिए और टेलीग्राम पर आराम से पीडियाफ डाउनलोड कीजिए और पढ़ाई कीजिए पैसा आपकी पढ़ाई में बादा नहीं बनेगा एक प्लिस एक्ट कर लेंगे एक बार देख लेते हैं धारा हम लोगो आपकी निरसित हो चुकी है तो अब यह बची हुई जो दारा है वो एक वीडियो में हम लोग कवर करके 42 से 47 इनको एक वीडियो में कवर करके फिर उसके बाद इसके के एमसी की उपर चलेंगे तो पुलिस एक्ट आपका बहुत जल्दी कवर हुआ जा रहा और कोशिस रही है मेरी कि कोई पॉइंट छूटे ना आपकी भी कोशिस होनी चाहिए कि अच्छे से तैयारी किजिए और कोई भी कोश्चन आप गलत करके ना है आपने पुलिस एक् कर्वादव से एक्वाद़ करदा चाहिए पुलिस एक्षार और कोश्चन आपका गलत करके लिएक अच्चन आपका बहुत है कि पुलिस एक्षार हा है गलत करके लिएक कि लिए और कॉज़